आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आपका प्रश्न है, देहली ऊर्जा क्या है? दूसरा यहाँ पे भाग है इस प्रश्न का, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के अर्धायु काल के लिए व्यंजक ज्ञात कीजिए। तो चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों समझते हैं कि देहली ऊर्जा क्या होता है। ठीक है, तो आ भाग हम इसको हल कर रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा अभिक्रिया दर का जो संघट्य सिद्धांत है उसको समझते हैं इसको समझने के लिए। तो इस सिद्धांत में दोस्तों क्या बताया गया है, जैसे हमारे कोई अभिक्रिया हो, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ अभिक्रिया है ए प्लस बी और इससे हमें प्राप्त हो रहा है उत्पाद ए बी। तो यहाँ पे अभिकारक ए है और अभिकारक बी है। तो अभिकारक यहाँ पे दोस्तों इस सिद्धांत में क्या बताया गया है, संघट्य सिद्धांत में बताया गया है कि जो अभिकारक हैं जब इनके अणु आपस में एक दूसरे से अभिकारकों के अणु टकराएँगे तब टक्कर के बाद दोस्तों हमें क्या प्राप्त होता है, उत्पाद ए बी प्राप्त होता है। तो जब अणु आपस में टकराते हैं तो टक्कर टक्कर के पश्चात क्या होगा, हमें उत्पाद प्राप्त होगा। तो यहाँ पे दोस्तों ये इसके बाद इस सिद्धांत में बताया गया है कि जो टक्कर होती हैं ऐसा नहीं होता है कि हर एक टक्कर के बाद हमें उत्पाद प्राप्त हो। अभी कुछ अभिकारकों अभिकारकों की कुछ ही टक्करों के इन कुछ ही टक्करों के बाद हमें उत्पाद ए उत्पाद हमें प्राप्त होगा। और जिन टक्करों के बाद उत्पाद प्राप्त होता है उन टक्करों को हम कौन कौन सी टक्कर कहते हैं, उन्हें हम कहते हैं प्रभावी टक्कर। अब दोस्तों टक्कर प्रभावी होगी या नहीं होगी ये कब हम कहेंगे, तो दोस्तों क्या होता है कि अभी का कोई भी रासायनिक अभिक्रिया है उस रासायनिक अभिक्रिया को होने के लिए एक न्यूनतम ऊर्जा निर्धारित होती है। मतलब जो हमारे अभिकारक के अणु हैं उनके पास एक न्यूनतम ऊर्जा होना आवश्यक है, जिसकी वजह से दोस्तों अगर इन अभिकारक के अणुओं के पास वह न्यूनतम ऊर्जा है तब दोस्तों अगर ये अणु आपस में टकराएँगे तब टक्कर जो है वो प्रभावी होगी और हमें उत्पाद प्राप्त होगा। अब जैसे यहाँ पे ये जो अभिक्रिया इसमें मान लिया दोस्तों जो न्यूनतम ऊर्जा जो मैंने बताया इस अभिक्रिया के लिए 10 जूल है, ठीक है। तो दोस्तों अभिकारक ए और बी इन दोनों के अणुओं के पास 10-10 जूल ऊर्जा होना आवश्यक है और जिन अणुओं के पास ये ये न्यूनतम ऊर्जा होगी 10-10 जूल ऊर्जा होगी, अगर वे अणु आपस में टकराएँगे तो टकराने के बाद हमें उत्पाद ए बी प्राप्त होगा। और जिन अणुओं के पास दोस्तों 10 जूल ऊर्जा नहीं होगी, अगर वे टकराएँ चाहे कितनी भी बार टकराएँ परंतु हमें उत्पाद प्राप्त नहीं होगा। तो दोस्तों प्रभाव और इस प्रकार की जो टक्करें जिनके फलस्वरूप हमें उत्पाद प्राप्त होता है उन्हें हम कह देते हैं प्रभावी टक्कर। तो प्रभावी टक्कर के लिए क्या आवश्यक है, प्रत्येक अणु के पास एक न्यूनतम ऊर्जा का होना आवश्यक है और इस न्यूनतम ऊर्जा को ही क्या कहते हैं, देहली ऊर्जा कहते हैं। तो इसको यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, तो इसको यहाँ पे दोस्तों मैंने लिख दिया है प्रभावी टक्कर के लिए प्रत्येक अणु के पास एक न्यूनतम ऊर्जा का होना आवश्यक है और इस न्यूनतम ऊर्जा को ही हम क्या कहते हैं, देहली ऊर्जा कहते हैं। अब इसके बाद दोस्तों प्रश्न में हमें कहा है, इसका बा भाग है प्रश्न का, प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए अर्धायु काल के लिए व्यंजक ज्ञात करना। तो चलिए इस प्रश्न को हल करेंगे दोस्तों। तो क्या करेंगे इस प्रश्न को हल करने के लिए, जो प्रथम कोटि अभिक्रिया के वेग स्थिरांक का व्यंजक है उसको लिख रहे हैं। तो वेग स्थिरांक के बराबर क्या व्यंजक है दोस्तों, के बराबर दो दशमलव तीन सौ तीन बटे समय टी लॉग आधार दस, यहाँ पे सांद्रण ए, सांद्रण ए नॉट बटे सांद्रण ए। ठीक है, अब दोस्तों हमने मान लिया कि अभिक्रिया का सम, जो जिस समय पे भी हम इस, इसे कल, हल करेंगे तो वह समय क्या ले लिया हमने, अर्धायु काल। और अर्धायु काल ले लिया प्रारंभिक सांद्रण चूंकि ए नॉट है, और तो अर्धायु काल टी बराबर जब टी नॉट होगा, टी बराबर टी हाफ के बराबर होगा, समय क्या हो, ले लिया हमने अर्धायु काल। तो अर्धायु काल पे दोस्तों सांद्रण ए कितना रह गया होगा, जो इसका प्रारंभिक सांद्रण है ए नॉट, इसका आधा रह गया होगा। ठीक है, ए नॉट बटे दो रह गया होगा, ये ये मात्रा अभिकारक की बची रही होगी। तो यहाँ पे दोस्तों अब ये मान लगा देंगे इस व्यंजक में, तो के बराबर क्या हो जाएगा, दो दशमलव तीन सौ तीन बटे समय टी का मान कितना है, टी हाफ है, और यह ये हो जाएगा लॉग आधार दस सांद्रण ए नॉट, सांद्रण ए नॉट बटे सांद्रण ए नॉट ए नॉट, और इसको भाग करेंगे दो से तो दो दोस्तों यहाँ पे ऊपर चला जाएगा। तो ये आप देखेंगे सांद्रण ए नॉट से सांद्रण ए नॉट कट गया, और ये जो टी हाफ है इसको हम इधर ले जा रहे हैं, के को यहाँ पे ले आ रहे हैं, तो ये हो जाएगी समीकरण टी हाफ बराबर दो दशमलव तीन सौ तीन, दो दशमलव तीन सौ तीन बटे वेग स्थिरांक के, और ये हो जाएगा दोस्तों लॉग आधार दस दो। ठीक है, तो टी हाफ बराबर हल करने पे आ जाएगा जीरो दशमलव छः नौ तीन बटे वेग स्थिरांक के। तो ये दोस्तों जो हमारी प्रथम कोटि की अभिक्रिया होती है उसके लिए वेग जो अर्धायु काल है टी हाफ उसका व्यंजक है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।